जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Shikhar पर। तो दोस्तों, परीक्षा वाणी की सीरीज़ हमारी चल रही है और आज है हमारा पार्ट फाइव। तो इससे पहले के पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें भी आप ज़रूर देख लीजिए और काफ़ी अच्छा आपका रिवीजन होगा। तो आज पार्ट फाइव है, तो पहला क्वेश्चन आज का यहाँ पर है, छह कोनों वाला डोडी ताल किस जिले में स्थित है? रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी, चमोली या फिर टिहरी। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उत्तरकाशी। छह कोनों वाला डोडी ताल उत्तरकाशी में है। इसके अलावा उत्तरकाशी में और भी ताल हैं, नचिकेता ताल, खेड़ा ताल, काणा ताल, मंगलाछू ताल, ये आपके सभी उत्तरकाशी में स्थित ताल हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कुमाऊं क्षेत्र का सबसे गहरा ताल नौकुचिया किस जिले में स्थित है? उत्तरकाशी, पौड़ी, बागेश्वर, नैनीताल। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा नैनीताल। नौकुचिया ताल नौ कोनों वाला नैनीताल में है, याद रखिएगा। और नैनीताल को झीलों की नगरी या सरोवर नगरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलकनंदा नदी का उद्गम स्थल है? मिलम हिमनद, पॉन्टिंग, सतोपंथ या फिर बंदरपूछ। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सतोपंथ हिमनद से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से कौन सी यमुना की सहायक नदी नहीं है? टोंस, गिरी, आसन या फिर सोंग। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सोंग। यमुना की सहायक नदी है आसन, गिरी, टोंस, तो सोंग यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये यमुना की नहीं है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके नहीं है और कौन सा है, एग्जाम में क्वेश्चन आपके बनेंगे तो आप गलत मत करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, किस झील की आकृति अश्वखुर के समान है? गिरी ताल, खुरपा ताल, सात ताल या फिर भीम ताल। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सात ताल, ये भी आपके नैनीताल में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन नदी सरयू नदी की सहायक नहीं है? गोमती, पनार, पूर्वी रामगंगा या फिर लधिया। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा लधिया। इसके अलावा गोमती सरयू की सहायक नदी है, पनार और पूर्वी रामगंगा। पूर्वी रामगंगा और सरयू का संगम होता है रामेश्वरम में, पनार ये भी वहीं पे होता है, उससे थोड़ा आगे। और इसके अलावा गोमती आपके बागेश्वर में और लधिया नदी ये आपके काली नदी की सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, बागेश्वर किन नदियों के संगम पर स्थित है? सरयू गोमती, सरयू पूर्व रामगंगा, सरयू पनार या फिर सरयू काली। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सरयू व Gomti, option number A. Next question, Baijnath Dham किस नदी तट पर स्थित है? गोमती, काली, सरयू या फिर पूर्वी रामगंगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा गोमती।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, गंगा को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया है? वर्ष 2008, 2009, 2010 या फिर 2011। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 2008 में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न ठंड ठंडे जल कुंडों में कौन सुमेलित नहीं है? तो नहीं है हमसे पूछा है, देवकुंड उत्तरकाशी, देवी कुंड बागेश्वर, नंदी कुंड रुद्रप्रयाग, नंदा कुंड टिहरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D. Next question यहाँ पर है, गर्म कुंडों में कौन सुमेलित नहीं है? सूर्यकुंड यमुनोत्री, तप्त कुंड यहाँ पर बद्रीनाथ, गंगानी आपका उत्तरकाशी। तो भावकुंड रुद्रप्रयाग ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, किस ताल में गांधी जी की अस्थियाँ विसर्जित की गई थी? सुरवधी ताल, बेनी ताल, हेमकुंड या फिर रूपकुंड। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सुरवधी ताल। बेनीताल आपके चमोली में ही है और रूपकुंड को कंकाली ताल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आई गया है, किस ताल को कंकाली ताल कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपके रूपकुंड को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में कौन कुंड चमोली जिले में नहीं स्थित है? ऋषि कुंड, हेमकुंड, होमकुंड या फिर पार्वती कुंड। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, कोटेश्वर बांध निर्मित किया जा रहा है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भागीरथी पर। अगला क्वेश्चन, सरस्वती व अलकनंदा के मिलन स्थल पर कौन सा प्रयाग है? गणेश प्रयाग, सोन प्रयाग, केशव प्रयाग, हरि प्रयाग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केशव प्रयाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से संगम होता है धौली गंगा का, पिंडर का, मंदाकिनी का या फिर बिरही गंगा का। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मंदाकिनी का। मंदाकिनी और अलकनंदा का संगम होता है रुद्रप्रयाग में, अलकनंदा और पिंडर का संगम होता है कर्णप्रयाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, पूर्व धौली गंगा यहाँ पर होगा, धौली गंगा सहायक नदी है अलकनंदा की, काली नदी की, गोमती नदी या फिर शारदा नदी। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा काली नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है? टिहरी, उत्तरकाशी, चमोली या फिर पिथौरागढ़। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, टिहरी में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक युग्म गलत है? गलत है। डोडी ताल उत्तरकाशी में सही है, बेनीताल चमोली में आपका बिल्कुल सही है और बासुकी ताल रुद्रप्रयाग में ये सही है। इसके अलावा देवरिया टिहरी ये आपका गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल सही हो जाएगा, देवरिया बदानी ताल ये आपके रुद्रप्रयाग में ही है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, पंचेश्वर बांध किस नदी के ऊपर प्रस्तावित है? गंगा, यमुना, काली या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा काली। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड की सर्वाधिक लंबाई वाली नदी कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Kali. Next question, Kali और गोरी नदियों का संगम कहाँ होता है? तो ये होता है आपके जौलजीबी, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड की पहाड़ियों में चाल खाल का संबंध है। पटवारी लेखपाल 2016 में एक क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जल संरक्षण, वन संरक्षण, अग्नि संरक्षण या इनमें से कोई नहीं। तो चाल खाल का संबंध है जल संरक्षण से, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रहस्यमयी झील के रूप में भी जाना जाता है, तो ये जाना जाता है आपके रूपकुंड को। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा और इसे ही कंकाली ताल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, अलकनंदा और निम्न में से किस नदी का संगम नंद प्रयाग में होता है? तो नंद प्रयाग में अलकनंदा और किस नदी का संगम होता है? ऑप्शन आपके भागीरथी, मंदाकिनी, विष्णु, गंगा नदी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कोई नहीं। तो नंद प्रयाग में आपका अलकनंदा और नंदाकिनी का संगम होता है, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। और अलकनंदा मंदाकिनी का संगम होता है रुद्रप्रयाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ताल को भाई बहन ताल भी कहा जाता है? मासर ताल, यम ताल, सिद्ध ताल या फिर नरसिंह ताल। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा मासर ताल। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिंडर नदी का उद्गम है, तो ये है आपका Pindari glacier. Option number C बिल्कुल सही हो जाएगा और ये आपके बागेश्वर में, ये तीन जिलों में फैला है वैसे, चमोली में और पिथौरागढ़ और बागेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, किस ताल को गांधी सरोवर कहा जाता है? चौराबाड़ी ताल, नचिकेता ताल, आचरी ताल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
चौराबाड़ी ताल को गांधी सरोवर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ताल को उत्तराखंड की उबलती ताल कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बया ताल। पांचकंडी बया ताल भी आपके ऑप्शन में होगा, तो बया ताल ही आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Next question यहाँ पर है, उत्तराखंड की सबसे गहरी झील है। उत्तराखंड की सबसे गहरी झील है तो ये है आपकी नौकुचिया ताल। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड में रिवर राफ्टिंग के लिए प्रसिद्ध नदी कौन सी है? गंगा, भिलंगना, काली या फिर यमुना? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गंगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। तो ये स्थित है आपके रुद्रप्रयाग। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अलकनंदा पिंडर नदी के संगम पर है कर्णप्रयाग, अलकनंदा भागीरथी के संगम पर है देवप्रयाग और अलकनंदा पश्चिमी धौलीगंगा, उसी का अन्य नाम है विष्णुगंगा, तो विष्णु प्रयाग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, भागीरथी और अलकनंदा नदियों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपके सास बहू के नाम से। सास में भागीरथी को कहा जाता है और बहू अलकनंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित नदी युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? सरयू पनार, विष्णुगंगा, पूर्वी धौलीगंगा, काली गौरी गंगा और भागीरथी जाड़ गंगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, नल दमयंती ताल किस जनपद में स्थित है? तो ये स्थित है आपके नैनीताल। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। पढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पर आपका सही युग्म का चयन करना है। गंगोत्री उत्तरकाशी, मिलम ग्लेशियर आपका पिथौरागढ़, सतोपंथ चमोली या उपरोक्त सभी युग्म सुमेलित हैं। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत युग्म का चयन करना है। विष्णु प्रयाग अलकनंदा नंदाकिनी में मिलती है, रुद्रप्रयाग अलकनंदा मंदाकिनी में, कर्णप्रयाग अलकनंदा पिंडर, देवप्रयाग अलकनंदा भागीरथी। तो इसमें गलत आपको बताना है। तो रुद्रप्रयाग आपका अलकनंदा मंदाकिनी के संगम पर है, बिल्कुल सही है। कर्णप्रयाग अलकनंदा पिंडर, ये भी सही है, और देवप्रयाग अलकनंदा भागीरथी। विष्णु प्रयाग में दोस्तों अलकनंदा और पश्चिमी धौलीगंगा का संगम होता है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कफनी ग्लेशियर कहाँ स्थित है?
तो ये स्थित है आपके बागेश्वर में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। इसी के अलावा मैकतोली, सुखराम ग्लेशियर, सुंदर डूंगा ग्लेशियर और शंभू ग्लेशियर भी आपका बागेश्वर में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, गंगा राष्ट्रीय नदी घोषित की गई 15 अगस्त 2001 को, 26 जनवरी 2005 या फिर 4 नवंबर 2008 को, इनमें से कोई नहीं। तो 4 नवंबर 2008 आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, नंद प्रयाग में किन नदियों का संगम होता है? ऑप्शन है आपके अलकनंदा विष्णुगंगा, अलकनंदा मंदाकिनी, नंदा नंदाकिनी या अलकनंदा पिंडर। तो अलकनंदा नंदाकिनी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? तो ये है आपका option number C Gangotri. Option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल गंगा निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो ये है आपकी ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही होगा बी, भिलंगना की सहायक नदी है बाल गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौला नदी पर कौन सा शहर स्थित है? काशीपुर, चंपावत, हरिद्वार या फिर हल्द्वानी। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हल्द्वानी, गौला नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्यामला ताल कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपके चंपावत में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लधिया सहायक नदी है यमुना की, काली की, गंगा की या फिर आपका अलकनंदा की। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी काली की। इसके अलावा काली की और भी अन्य सहायक नदियां हैं, कुटियांगटी है और सरयू आपके काली नदी की ही सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है आपका, शारदा काली नदी का उद्गम है पिंडारी, कफनी, मिलम या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C. Next question यहाँ पर है, सुंदरढूंगा हिमानी किस जनपद में स्थित है? तो ये स्थित है आपके बागेश्वर में। अगला देखते हैं यहाँ पर, जाह्नवी नदी की निम्न में से कौन सी नदी की मुख्य नदी से संबंधित है? काली, रामगंगा, अलकनंदा या फिर भागीरथी। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भागीरथी से संबंधित है। लास्ट क्वेश्चन है आज का, खतलिंग हिमनद उद्गम स्थान है। तो ये हो जाएगा आपका भिलंगना नदी का, भिलंगना नदी का उद्गम होता है खतलिंग हिमनद से। तो दोस्तों ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपने अच्छा खासा आपका यहाँ पर रिवीजन हो गया है और इससे पहले के पार्टों को आपने नहीं देखा है तो उन्हें भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही वीडियो को लाइक दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।